अदालत के अंदर सीबीआई जज साहब को देखकर कहती है कि ये जो चारों लोग आपके सामने खड़े हैं वो लोग बड़े-बड़े पदों पर हैं। तेजस्वी यादव उप मुख्यमंत्री हैं, जो मीसा भारती हैं वो राज्यसभा की सांसद हैं, बिहार में जिस पार्टी की सरकार है उस पार्टी के मुखिया हैं लालू यादव और राबड़ी देवी पूर्व मुख्यमंत्री हैं। और सीबीआई कहती है कि इन लोगों को छोड़ने का मतलब है कि जो जमानत आप दे रहे हैं इसका फायदा उठाकर ये लोग केस को प्रभावित कर देंगे। मतलब कि सीबीआई ने कहा कि इनको जमानत मत दीजिए, और जमानत नहीं देने का मतलब कि सीबीआई वहां से तेजस्वी यादव को गिरफ्तार कर लेती। लेकिन जज साहब जब कहते हैं कि हमें ऐसा कुछ नहीं लगता, और तब तेजस्वी यादव और लालू प्रसाद यादव मुस्कुराने लगते हैं, उनकी खुशी उनके चेहरे पर झलकने लगती है और इसके बाद वो अदालत से बाहर निकलते हैं। सीबीआई ने कैसे जज साहब के सामने कहा कि जमानत मत दीजिए, और जमानत नहीं देने का मतलब कि तेजस्वी, लालू, राबड़ी और मीसा चारों परिवार के सदस्य एक साथ वहां पर अरेस्ट कर लिए जाते, गिरफ्तार कर लिए जाते। और अब जमानत मिली है, लेकिन तेजस्वी यादव के ऊपर मुकदमा चलाने की मंजूरी अदालत ने दे दी है। मतलब कि चार्जशीट जो था उसको अदालत ने स्वीकार कर लिया। आगे कोर्ट के अंदर जो सब कुछ हुआ, एक एक कहानी आपको हम सुनाएंगे कि जज साहब ने क्या पूछा, क्या दलील दी गई, क्या कुछ वहां पर हुआ। लेकिन उससे पहले हमारा परिचय। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यह वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार का एक ऐसा स्टार्टअप है जो आपको वन वे टैक्सी राइड और कार पुलिंग की सुविधा बेहद ही कम पैसों में उपलब्ध कराता है। वन वे टैक्सी राइड का मतलब कि अगर आप रोडवेज की टैक्सी से कहीं भी जाएंगे तो आपसे सिर्फ एक तरफ का किराया लिया जाएगा, जो कि बेहद सस्ता होगा। तो अगर रोडवेज के साथ यात्रा का आनंद लेना चाहते हैं तो अभी प्ले स्टोर पर जाइए, वहां पर रोडवेज नाम का ऐप होगा, उसे डाउनलोड कीजिए और यात्रा का आनंद लीजिए। अब वापस आते हैं हम अपनी खबर पर। दिल्ली में सीबीआई के तरफ से जब अपना जो मुकदमे को लेकर पक्ष रखना शुरू किया जाता है, तब सीबीआई वहां पर सब कुछ बताती है कि कैसे यह चारों के चारों लोगों का दोष बराबर का है। जो लैंड फॉर जॉब स्कैम हुआ, जो घोटाला हुआ, जमीन लेकर नौकरी दी गई उसमें, और इसके बाद जज साहब पचास हजार के मुचलके पर चारों लोगों को जमानत देते हैं और नियमित जमानत देते हैं। अब इसके बाद सीबीआई इसका विरोध करती है। वह जज साहब के सामने खड़े होकर सीबीआई के वकील कहते हैं कि जज साहब आप क्या कर रहे हैं, ये जो सामने लोग खड़े हैं वो कोई आम आदमी नहीं है, मामूली आदमी नहीं है, तेजस्वी यादव वहां पर उप मुख्यमंत्री थे, राबड़ी देवी पूर्व उप मुख्य पूर्व मुख्यमंत्री माफ कीजिएगा, और इस वक्त पर विधान परिषद की सदस्य लालू प्रसाद यादव उस पार्टी के सर्वे सर्वा जो पार्टी बिहार में सरकार चला रही, मीसा भारती राज्यसभा सांसद, और सीबीआई कहती है कि ये लोग मुकदमे को प्रभावित कर देंगे, हम जो जांच पड़ताल कर रहे हैं उसको प्रभावित कर देंगे अगर आप जमानत दे देंगे। मतलब कि सीबीआई का कहना था कि इन सभी लोगों को यहीं पर पकड़ लिया जाए। लेकिन जज साहब ने इसके बाद जो कहा वह सुनकर लालू यादव का पूरा परिवार खुश हो गया। जज साहब ने कहा कि हमें नहीं लगता कि ऐसा कुछ वह कर सकते हैं कि वह केस को प्रभावित कर दे, वह केस को अपने हिसाब से घुमा दे, हमको नहीं लगता कि ये कुछ ऐसा कर पाएंगे। और ऐसा कहते हुए जज साहब ने जो नियमित जमानत होती है उस बात के अपने फैसले पर मुहर लगा दी और तेजस्वी यादव, राबड़ी देवी, लालू यादव, मीसा भारती चारों को नियमित जमानत मिल गई। लेकिन तेजस्वी यादव के लिए दिक्कत की बात अदालत में यह हुई कि तेजस्वी यादव का चार्जशीट जो था उसको अदालत ने मंजूर कर लिया, मतलब कि केस चलाने की इजाजत मिल गई। अब मुकदमा तेजस्वी यादव पर चलेगा, वह भी आरोपी बना दिए गए। और अब जो तेजस्वी यादव हैं वह भी इस मामले में आरोपी हैं और अगर दोष सिद्ध हुआ तो तेजस्वी यादव के ऊपर भी कार्रवाई होगी, उनको भी सजा मिलेगी। आपकी इस पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और तमाम जानकारी आएगी सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।